हेलो दोस्तों, आज मैं लाई हूँ tea time snacks जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और लाजवाब बनते हैं। एकदम Crispy Crispy और Crunchy Crunchy बनते हैं। घर में अचानक से आ जाए कोई भी मेहमान और घर में ना हो कोई भी नाश्ता, तो क्या बनाएं क्या बनाएं करने के बजाय झटपट उबाले आलू और बनाए tea time snacks. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हमने लिए हैं चार पांच आलू, इनको अच्छे हमने वॉश कर लिया है और इनको चार हिस्सों में कटिंग करके और बॉईल करने के लिए गैस पे हमने रख दिया है। और पंद्रह मिनट में ही हमारे आलू बॉईल हो चुके हैं। अब इनको हमने निकाल लिया है। ठंडा होने के, हल्का सा ठंडा होने के बाद इनका छिलका उतार लेंगे हम। और ये छिलका हमने उतार दिया है। अब इनको हम मैश करेंगे मैसर की मदद से, या इनको खूब अच्छे से हम दबा दबा के अच्छे से मैश कर लेंगे। और ये आलू हमारे मैश हो चुके हैं। इस तरह से दबा दबा के, और जो भी थोड़ा बहुत बचा है उसको अच्छे से हम मैश कर लेंगे। तो चलिए अभी हम इसमें मिलाएंगे कुछ मसाले। ये हमने दो चम्मच ले लिया है कॉर्नफ्लोर और दो चम्मच हमने ये राइस आटा ले लिया। इससे क्या है कि इसमें अच्छे से आलूओं में बाइंडिंग आ जाएगी। और हाफ चम्मच हमने रेड चिल्ली ले ली, हाफ चम्मच जीरा पाउडर और हाफ चम्मच काली मिर्च और आवश्यकता अनुसार नमक और ये दो चम्मच हम इसमें ऑयल डाल लेंगे। अब इनको हम अच्छे से हाथ की मदद से मिक्स कर लेंगे और एक डो के आकार में हम बना लेंगे। ये डो हमारा तैयार है। तो चलिए अभी हम स्नेक्स बनाना शुरू करते हैं। ये इस टाइप से हम छोटी-छोटी लोइयाँ लेंगे, बिल्कुल नींबू से भी छोटी आकार में, और इसको हम इस तरह से एक बराबर शेप में कटिंग कर लेंगे और हथेली की मदद से एकदम गोल गोल रसगुल्ले के जैसे गोल गोल आकार हम इनको देंगे। और इनको बनाना बहुत ही आसान है। ये इस टाइप से हथेली पर रखिए और एकदम से गोल इसको बना दीजिए। सारी बॉल्स हमारी बन के तैयार हो चुकी है। गैस पे हमने फ्राई पैन रख दिया है और फ्राई पैन में तेल हमारा आउट गया है। ज़्यादा गर्म नहीं करना है हमें, बिल्कुल मीडियम ही रखना है ऑयल को। और उसमें हम डालेंगे ये बॉल्स एक एक करके, थोड़े थोड़े से गैप पे। इनको बिल्कुल भी पास पास में नहीं डालना है, नहीं तो ये आपस में चिपक सकती हैं। और इनको अब हम एक दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे, उसके बाद हम इनको पलट देंगे। और चार पाँच मिनट में ही हमारे बॉल एकदम Crispy और Crunchy तैयार हो जाएंगी। ये देखिए दो मिनट हो चुका है। अभी हम इनको पलट देंगे। पलटने के बाद दो मिनट और फ्राई करेंगे हम इनको। और ये देखिए दो मिनट बाद कितनी Crispy और Crunchy बन गई है, बॉल्स हमारी तैयार है। तो चलिए अभी हम इनको निकाल लेते हैं।
थोड़ा थोड़ा करके हम इनको ऐसे निकाल लेंगे। एकदम Crispy और Crunchy बनी है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो कैसी लगी रेसिपी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। और इसका क्रिस्पीनेस देखिए कितनी Crunchy और Crispy बनती है ये। तो कैसी लगी वीडियो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। एक बार फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.